Desi seasoning channel की तरफ से आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे paneer kali mirch. ये डिश बहुत ही झटपट बन जाता है और होता बहुत ही टेस्टी। इस डिश की मेन इंग्रेडिएंट है काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर, जो कि इस डिश को स्पाइसी टेस्ट देगा। और इस डिश में हम कैश्यू नट पेस्ट का भी यूज़ करेंगे जो इस डिश को एक क्रीमी टेक्सचर देगा। Overall soft soft paneer, creamy textured gravy में काली मिर्च का फ्यूजन सुनने में इंटरेस्टिंग लग रहा है ना? तो चलिए फटाफट इस डिश को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्राइंग पैन में वन टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल डालेंगे और इसे गर्म कर लेंगे। फ्लेम को लो में रखते हुए अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून काली मिर्च, दो हरी इलायची, तीन लौंग, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल के इसे हल्की हल्की खुशबू आने तक हमें भून लेना है। अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का बारीक कटा प्याज। इसे हल्का सा मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब अदरक लहसुन का कच्चा स्मेल जाने तक हमें इसे भून लेना है। मसाला फ्राई हो चुका है। अब हम फ्लेम ऑफ करेंगे और ये आपको जो दालचीनी का टुकड़ा दिख रहा है इसे हमें और यूज़ नहीं करना है, इसे हम सिंपली फेंक देंगे। मसाले को अब हम तुरंत ग्राइंडिंग जार में डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे ज़रा सा पानी। अब हम इसमें डालेंगे पंद्रह से बीस कटा हुआ काजू। मसाले को अच्छी तरह से ठंडा करने के बाद ही हमें इसे बहुत बारीक पीस लेना है। अब एक फ्राइंग पैन में एक टेबलस्पून भर के घी डालेंगे और इसे पिघलने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून शाही जीरा और दो तेजपत्ता डाल के इसे हल्का सा भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हमारे पिसे हुए मसाले। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे half cup full fat milk यानी कि मलाई से भरपूर दूध। अब जब तक इस ग्रेवी में अच्छा सा बॉयल ना आ जाए उस लेवल तक हमें इसे चलाना होगा। ये ग्रेवी में बॉयल आ चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे और ग्रेवी को लगभग हाफ ठंडा होने देंगे। ग्रेवी लगभग ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून दही। आप जब भी कोई भी डिश में दही का इस्तेमाल करो तो मेक श्योर कि मसाले को आप लगभग ठंडा करके ही उसमें दही डालें, वरना दही बहुत जल्दी फट जाएगा और जो ग्रेवी का जो टेक्सचर है बिल्कुल अच्छा नहीं होगा, टेस्ट भी उतना अच्छा नहीं आएगा। अब हमें अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है। गैस हम बिल्कुल अभी ऑफ ही रखेंगे।
इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अगेन हम गैस ऑन कर रहे हैं। अब फ्लेम को लो टू मीडियम में रखते हुए हमें ग्रेवी को तब तक चलाना होगा जब तक ग्रेवी में हल्का फुल्का बॉयल ना आने लगे। ग्रेवी में हल्का फुल्का उबाल आने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला। ये मेरा घर का बना हुआ गरम मसाला है। अगर आपको रेसिपी चाहिए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ग्रेवी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक बिल्कुल स्वाद अनुसार। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, सारे प्रोसेस के टाइम फ्लेम को हमें बिल्कुल लो में ही रखना है, क्योंकि हमने इसमें काजू का पेस्ट ऐड किया है और अगर आप हाई फ्लेम में इसे पकाओगे तो काजू का पेस्ट बहुत जल्दी तले में लग जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे कुछ दो बड़ा चम्मच फ्रेश मिल्क क्रीम। अब इसमें हल्का फुल्का उबाल आने तक इसे कंटिन्यूसली हमें चलाना होगा। फ्लेम इस समय आप हाई कर सकते हो क्योंकि हम इसे कंटिन्यूस चला रहे हैं। तो लीजिए, हमारा paneer kali mirch का जो ग्रेवी का जो बेस है वो बिल्कुल तैयार है। फ्लेम को अब लो कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे पनीर। तो यहाँ पे हमने कुछ ढाई सौ ग्राम पनीर को थोड़े बड़े बड़े क्यूब्स में काट लिया है, इसे हम डाल देंगे। और फ्लेम को हाई में करते हुए सारे चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। अब हमें पैन को कवर करके इसे लो फ्लेम में सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाना होगा। उसके बाद हमारा paneer kali mirch सर्व होने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। क्रीमी क्रीमी paneer kali mirch में थोड़ा सा ब्लैक पेपर स्प्रिंकल कीजिए और ऊपर से फ्रेश क्रीम देके गार्निश करके आप इसे रोटी, पराठा या नान के साथ एंजॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, I hope आपको आज की हमारी ये paneer kali mirch की recipe अच्छी लगी होगी। तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आपका जो भी सजेशन हो इस डिश के रिगार्डिंग आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और इसी तरह के नए नए रेसिपीज जानने के लिए हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।